यह देखेंगे, जैसी मैं इसको 3 तीन बार प्रेस करूँगा अपने पावर बटन को 1,2,3 यह वापिस आ गया So what's up guys, this is Amir and you are watching technical news channel Guys, this video में हम बात करने वाले एक बहुत super useful iPhone trick की जिसको मैं बोलता हूँ Dark mode extreme, जियां दोस्तों यह जो dark mode है, यह extreme मैं इसलिए बोलता हूँ क्योंकि यहाँ पर आप अगर मान लीजिए, full brightness भी लोग कर देते हैं iPhone की तो कभी कबार नहीं, ऐसा बहुत बार मेरे साथ हुआ है, सारे लोग पूछते मिया है यह हम इतनी brightness कम कर देते हैं, लेकिन जब हम अंधेरे में जाते हैं तब भी ना हमें बहुत तेज लगती है यह brightness, ठीक है, एंड दूसरी बात, मुझे जो लोगों ने बोली है, वो यह बोली है एंड यह जो dark mode है, यह black wallpaper के साथ तो super cool लगता है जियां दोस्तों क्योंकि यहां पर यह आपकी battery saving में भी help करता है प्लस अगर आप रात को phone चलाने के शौकीन है, जो की थोड़ी सी personal preference हो सकती है तो यहां पर यह आपको बहुत ज़्यादा eye strain होने से भी protect करेगा क्योंकि जैसे ही मैं तीन बार यह button दबाऊंगा, 1,2,3 आप देखेंगे कि मेरी extreme dark हो गया, प्लस यहां से मैं brightness भी low कर दूँगा तो अब आपको मेरे phone में शायद ही कुछ दिख रहा होगा अब मैं जैसे ही brightness on करूँगा, तब ही आपको कुछ दिखेगा तो यह इसको मैं बोलता हूँ extreme dark mode, जीना दोस्तो इसको open करने के लिए आपको simply settings पहले में इसको off कर देता हूँ यह देखेंगे आप यहां से grey area भी चला जा चुका है ठीक है, आपको दिख रहा होगा, कहीं grey भी नहीं दिख रहा होगा ठीक है, बैटरी भी super save करेगा, इसको enable करने के लिए पहले में इसको हटा देता हूँ ज़रा ताकि आपको असानी सारी चीज़े दिख जाए है, 123 हटा दिया ठीक है, इसको enable करने के लिए extreme dark mode को आपको सबसे पहले display and brightness में जाना है यहाँ पर true tone अगर आपकी on होगी, तो इसको कर देना है off, आपने off किया एंड उसके बाद आपको यहाँ पर जाना है accessibility में, जी हाँ दोस्तो accessibility में जाने के भाद आपको यहाँ पर इस तरीके से display and text size दिख रहा है, इसको आपको click करना है कुछ इस तरीके से जैसे ही आप इस पर click करेंगे, आपको नीचे आ जाना है and यहाँ पर reduce white point को on कर देना है यह क्या करता है, इसमें जैसा कि लिखा है reduce the intensity of bright colors, ठीक है तो यह bright colors की intensity को कम करेगा जिससे की on करते ही, आप यहाँ पर इसको 25% पर रखेंगे या फिर आप इसको 100% पर कर देंगे तो बहुत extreme dark mode से भी dark mode extreme हो जाएगा ठीक है, मैं इसको suggest करूँ है कि आप इसको 80 या 85% पर रखेंगे 85% पर रहने के बाद इसको on कर दिया है यहाँ से, अगर आप इसको off कर देंगे तो आप इस normal phone हो जाएगा जैसे ही आप इसको on करेंगे तो यह automatically 85% पर सेट है, मैं इसको जरा off कर देता हूँ, अब इसको 3, इसको 3 tap पर कैसे enable करना है, जैसे मैं दिखाता हूँ 123, यह देखो लग गया, इसको मैंने 3 tap पर कैसे लगाया, 123, यह automatic off भी हो गया, तो यह कैसे, इसको लगाने के लिए आप आपको यहां पर आपने simply setting कर दे 85 पर बंद कर देना है, बैक आजाना है कुछ इस तरीके से, बैक आने के बाद सबसे नीचे आपको यहां पर दिख रहा है, accessibility shortcut, यहां दोस्तस पर click करना है, accessibility shortcut पर जाने के बाद यहां पर reduce white point को यहां पर इस तरीके से on कर देना है, बस, that's it अब जब भी आप यहां पर triple tap करेंगे, 123 तो यहां पर आप extreme dark mode के अंदर activate हो जाएंगे, जिससे की आपकी यह देखी है, आप ग्रे ग्रे एरिया भी सारा जा चुका है, यहां पर एकदम black black दिख रहा होगा, यहां पर brightness full है, अब मैं इसको एकदम extreme low कर दूँँगा, तो ब बहुत काम की तरीक है, ठीक है, यहां पर आप इसको on कर दीजे, कुछ इस तरीके से, जब भी आपको कहीं outdoor में जाना हो, 123, 3 tap करती, यह extreme bright हो जाएगा phone, अपने friends को बता सकते हैं, share भी कर सकते हैं अपने family members के साब, ताकि उनकी आखे खराब ना हो, ठीक है, तो इसी तरीकी कि न मैं बहुत जबरदस वीडियो लाइन अप में हैं, सच बता रहा हूं, तो आने वाली हैं, तो see you सूनी ने नेक्श वीडियो